नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। बिहार में मानसून की एंट्री के साथ लगातार हो रही बारिश से तबाही मच गई है। नेपाल में हो रही बारिश का सीधा असर अब बिहार में देखने को मिल रहा है। तराई वाले इलाके में उत्तर बिहार की बात की जाए या फिर नेपाल से सटे जो भी जिले आते हैं, उन सब की स्थिति बद से बदतर हो गई है, क्योंकि वहां पर बाढ़ के हालात उत्पन्न हो गए हैं। इस बीच मौसम विभाग ने एक बार फिर से अलर्ट जारी किया है। ये अलर्ट 48 घंटे के लिए है और उन इलाकों के लिए है जो उत्तरी बिहार में आते हैं और नेपाल से सटे इलाके हैं, यानी कि 11 जिलों के लिए ये अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही यहाँ पर भारी बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका बताई गई है। नेपाल के तराई क्षेत्र और उत्तर पूर्वी बिहार के सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर, मधुबनी, सुपौल, अररिया, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, किशनगंज और कटिहार में मूसलाधार बारिश के साथ वज्रपात की मौसम विभाग ने आशंका जताई है। मौसम विज्ञान केंद्र ने पूर्वानुमान जारी कर कहा है कि आज भी उत्तर बिहार में कई जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। पूर्वी बिहार में भी हल्की से मध्यम बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने लोगों से अगले 48 घंटे सावधानी और सुरक्षा बरतने की अपील की। इधर पिछले 24 घंटे में उत्तर बिहार के कई इलाकों में मध्यम से भारी बारिश दर्ज की गई है। भारी बारिश से जनजीवन पर भी असर पड़ा है। इधर पिछले 24 घंटे की बात की जाए तो उत्तर बिहार सहित कई जगहों पर भारी बारिश दर्ज की गई। सबसे अधिक बारिश जो है वो पश्चिम चंपारण के गौनाहा में हुई, जहां 120 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। किशनगंज और बगहा में 90 मिलीमीटर, त्रिवेणीगंज में 80 मिलीमीटर, गो, गोपालगंज में 60 मिलीमीटर, बहादुरगंज, पूर्णिया और ढेंगरा घाट में 50 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। बिहार में बाढ़ का भी कहर लगातार जारी है। बाढ़ के कारण बिहार में कई ऐसे इलाके हैं जो पूरी तरीके से जलमग्न हो गए हैं। जल भराव की समस्या भी सामने आ गई है। वहीं पिछले 24 घंटे से जो बारिश हो रही है उसके बाद बूढ़ी गंडक नदी पूरे उफान पर है। इसकी वजह से मुजफ्फरपुर शहर के कई इलाकों में बाढ़ का पानी घुस गया है। मुजफ्फरपुर में बाढ़ से हालात ऐसे हो चुके हैं कि शहर के बीचों बीच स्थित अहियापुर पुलिस स्टेशन पूरी तरीके से पानी में घिरा है, टापू में तब्दील हो गया है। अहियापुर पुलिस स्टेशन में लगातार बूढ़ी गंडक नदी का पानी भर रहा है और हालात ऐसे हो चुके हैं कि चारों तरफ से पुलिस स्टेशन जलमग्न हो चुका है। तो बिहार के अलग-अलग जिलों से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं, अलग-अलग गांवों से ऐसी तस्वीर सामने आ रही है जिसमें ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि कैसे बाढ़ का जो पानी है वो गांव-गांव तक घुस चुका है और कहीं ना कहीं जो गांव वाले हैं उनको परेशानी झेलनी पड़ रही है। इसके साथ कई ऐसे इलाके हैं जहां पर लोग पलायन तक कर रहे हैं, उनका रेस्क्यू तक करना पड़ रहा है। तो हालात जो है वो काफ़ी गंभीर बनी हुई है और लगातार जो बारिश हो रही है कहीं ना कहीं लोगों के लिए परेशानी का सबब बन गया है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।